हाई फ्रेंग्स, हेलो टो एब्रिवन, कैसे हैं आप सब? मैं अलका हार्दिक स्वागत करती हूँ आपका हमारे यूटूब परिवार में जिसका नाव में धाकर जैस और फ्रेंड्स सीटेर पेपर फर्स्ट यानि जो पीर्टी का है हमारा उसके रिगार्डिंग में EBS का कम्प्लीट स्लेवर्स करा चुकी हूँ और अभी हमारी सीरी चल लिए है TGT Math or Science की और जिसमें हम पढ़ रहे हैं TGT Science और आपको बता दू TGT Science के रिगार्डिंग में 5 वीडियोज अलरड़ी अप्लोड कर चुकी हूँ और इन वीडियोज में हमने Class 6 और Class 7 कम्प्लीट कर ली है और अभी जो हमारी Class स्टार्ट होगी वो Class 7 स्टार्ट होगी और आज हम डिस्कुस करेंगे पार्ट से जो कि बहुत इंपोटेंट है इंपोटेंट सारे वीडियोज है बिकोज कि NCRT का कंटेंट है क्योंकि NCRT की जो बुक्स होती वो अपने आप में ही बहुत इंपोटेंट होती है और अगर आपने जो प्रिविएस वीडियो से वो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है आप वहाँ जाके देख सकते हैं या फिर आप डारेक्ट चैनल को भी विजिट कर सकते हैं तो फ्रेंट्स आज की वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक चरूर देखना बहुत इंपोटेंट वीडियो है बहुत ज़्याद आपके लिए हैल्फुल देगी तो चले फ्रेंट्स बिना किसी देरी के प्रारंभ करते हैं तो फ्रेंट्स फर्स्ट पॉइंट है इसमें कि मार्च पास्ट करते हैं सिपाई देखे हैं यह हम ओलड़ी डिस्पस कर चुके हैं कि सरल गती क्या होती है हमारी आवर्थी गती क्या होती है हमारी वर्तुल गती क्या है यह सब हम प्रेवियस वीडियो बेटिस्टस कर चुके है तो इसी में कुछ एक्जामपल ते कि जो मार्च पास्ट करते हुए सिपाही होते हो उसकी गती कैसी है वो तो किस टाइट का गती है वो सरल गती है नेक्स यह सीधी सटक पर चलती बेल गती काथिया वो भी हमारी सरल गती है नेक्स आसले दोडते धावद के हाथों की गती देकि हम दोडते हैं तो क्या होते है इक बढर आगे जाते है एक बढर पीछी जाती है यानि उसी मोचल में चलतेर रहते है 형 और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा चलती साइकल के पैडल की गती, जो साइकल चल रही है तो उसके पैडल की गती कैसी है, तो राउंड राउंड में घूमता रहता है वो, तो वो वर्तुल गती का उठाने, कैसा है, वर्तुल गती है, नेक्स्ट है कि सूर्य के चारो और पर्त से चलने लग जाते हैं, तो यह क्या है हमारी आवरती गती का उधारन है, नेक्स्ट आता हमारा लोलक की गती, तो लोलक भी क्या है, हमारी आवरती गती का उधारन है, और फिर आता हमारी सरल लोलक की गती, तो वो भी क्या है हमारा आवरती गती का उधारन है, अभी देखते ह कि उत गुहों को प्रत्री की कच्छा में छोडा करने वाले रोकीट ट्राइब 8 km पर 30 सेकंड जिकर कितनी फास्ट स्पीर है इंकी 8 km पर सेकंड यानि एक सेकंड में 8 km के डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं तक चाल प्राक्त कर सकते हैं इसके विपरेट कच्छो आके वल कच्छो आपने देखा हूँ हमारी बाइक यगारा होती है उसमें आगे 8 km होता है कि वह कितने 1 km चली है तो जो वाहनों के दौरत तय ही दूरी होती है उसको किस से मापते हैं? मापते हैं अभी हम चलते हैं अपने next point के तरफ यह है हमारा question देखे, कोई भी जब चैप्टर फिनिक्स होता है, चैप्टर के एंट मैंने उस चैप्टर में दीए एंसी आर्टी के क्योंस इंक्रूड कियो है, जब 50 क्योंस हो जाएंगे तो मैं आपको सब्ट के आंसर तेलेग्राम पर प्रोवाइड करा दूगी, देखे, मैंने क्योंस मैं डाला है, लिकिन अगर आप प्रीवेस के जब वीडियो देखोंगे तो उसके अकोड़ेज का क्योंस नमर आपको मिल जाएगा, तो इसी में है कि चाल का मूल मातरक क्या है, यह उप्सन दिये हुए है, और आपको इसमें से राइट उप्सन को स्लेक्ट करना है, नेक्स बहुत इंपोर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से करना, इसको मैं इवन अपनी आने वाले जो वीडियो होगी, जिसमें मैं सारे क्यूसन को एक्स्प्लेंट करके बताऊंगे आपको, और बहुत अच्छे से संचाऊंगे, और यह सीटेट का रिपिटेट क्यूसन है, य आप चार गराफ दिये हुए है, आप चारो को और फिर इसको रिप्लाई करना, नेक्स्ट है हमारा की राष्तिय भुतिक ट्योगचाला नई दिल्ली मिश्तीत है, आप देखे, आप जब भी बैटरी में सेल डालते हैं, तॉप नहीं दिल्ली मिश्तीते हैं, आप देखे, तो इस सेयोजन को क्या बोला जाता है उसको बैतरी के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट है कि हमारा जब किसी तार की कोई वितुत धारा प्रभावाईत होती है तो उसके क्या हो जाता है गरम हो जाता है और इसे क्या बोलते है वितु धारा का ताफ्पिय प्रभाव के नाम से जाने जाते हैं अभी next है हमारा कि देखें जो वितु धारा का ताफ्पिय प्रभाव यानि जो उश्मा उपन भुतियों किस किस पर निर्फिल करते हैं तो पहले है कि उस तार की धाफ्पिय जिससे बना है तो इसमें देखेंगे कि कौन-कौन सी धातों से वह बना हुआ है उसकी लंबाई क्या है और उसकी मोटाई क्या है इन चीज़ों पर वो डिपेंड करता है कि हमारे जितने फ्फी ब्लम वगेरा होते हPhone में फ्यूज लगे होते हैं फ्यूज के होते हैंकि जब बहुत जब हम उल्ली तो फ्यूज पिंगल कर टूट जाते हैं ठीक है अभी यह फ्यूज क्या explic ya अगर पिंगल के नहीं टूटेंगे तो सोट शर्केट वगेरा भी हो सकता है कहें लाइफ में मालों कभी तेज हो रही है तो यह फ्यूज इसमें हैल्प करते हैं अभी देगे फ्यूज के निर्मान में किया जाता है और जो विदुद प्रिपत के छती और आग से बचाते हैं इसके लिए आप एक एक्सपरिमेंट भी कर सकते हैं और एक सीधे पाइप से देखोगे तो आपको दिखाई देगा लेकिन अजब जिग जेक मोशन में कोई पाइप है हमारा और उसके देखते हो तो आपको प्रकाश दिखाई नहीं देता है तो यह क्या है कि जो प्रकाश से हमारो सरल रिखा के अनुदे से गमन करता है नेक्स्ट पॉइंट हमारा प्रावरतन और इंग्रिस पे बोलते हैं इसको रिफ्लैक्शन बोला जाता है अभी यह क्या है तो यह क्या है बिसिकल कोई भी रेज आई और रेज आके किसी भी मीदल पर टकराती है ठीक है और उ तो अगर आप इसके बारे में ज्यादा पढ़ना चाते हैं तो NCRT की क्लास 9 की बुक लिजिए और पढ़िए अभी नेक्स दे कि हमारा समतल दर्पन देखे इसमें से कभी कभी पूछा जाता है तो यह भी देखना जरूरी है कि समतल दर्पन क्या है तो यह हुआ परतिवि देखें कि प्रतिवि में जर्पन से लिखाई देताया ओर ऴिंब के समान साइच काही कि दिखाई इस ते न दर्पन के पी pacot से उसमान साइज के जए इन की का इतौरी पर होता है जितने के दर्पन से विंब की दोरी होती इसमें माग लिजिए만 में travesti नहीं में अरो 20 तो जो मेरा प्रति बिम्ब बनेगा वो फी मिरर के पीछे 20 cm की डिस्टेंस पे बनेगा तो मेरे बिम्ब और प्रति बिम्ब के बीच की दोरी कितरी होई 40 cm की होई ठीके फ्रेंट, I hope आप यह समझ गए होगे बिम्ब का बाम भाग प्रति बिम्ब का दक्षिन भाग और बिम्ब का दक्षिन भाग प्रति बांग भाग के दिखाई देता है यह आप सुद एक्सपेरिमेंट करें इसके कि मिरर के सामने खड़े हो अपना राइट हैं उठाओ और जब आप कंपेर करोगे कि जो मिरर में हमें दिखाई दे रहा हो हमें हमारा लेक्ट पे दिखाई देता है तो यह एक बर आपको खूद करके देखे आपको बहुत इसके लिए बेस्ट एक्जामपल है हमारी स्पून लुआप सब्जी बनाने के जो चम्चे होते हैं वो चम्चे लेजिए कोई तोड़ा फ्लैट पाइप का होता है थोड़ा वो लीजिए बिल्कुल उंडे वाला जो गहरे वाला होता हो मत लीजिए तो इसमें जो पॉइं इसके अभाव भाव होगे वह जो कोई बऄ फस बनने के बाद आवन केद़् अंक्ते था हूँ घुड़ बनने वाले प्रहत्यँ हो जिस भी इमेज़् को हम पर्दे बना ले जै है वह क्या है hearts होती है और जो हमें प्रदेपन नहीं मिलते हैं वो क्या होती है हमारी virtual image होती है next है कि आउतल दर्पन क्या करता है basically तो आउतल दर्पन क्या करता है कि जो परतेविम होता है उसका size बिम से जो कि आउतल दर्पन किया है आपने देखा हुआ कि साइड मेरे में हम बहुता है और हमें चोटी छोटी चोटी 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 है दिखाए देती हैं तो इसका देखो प्रतिविम कैसा होता है? सीधा होता है, बिलकुल, सीधा दिखाए दिखाए देती है अभाशी है और साइद में विम्द से छोटा पाइय जाता है इसका next point है कि उत्तल लेंस वास्टिक तथा उल्टा प्रतिविम बना सकता है उसे नेइस बिम्व लैंज के अत्तदीक दिकत रखता जाता है तो बनने वाला प्रतMore GmbH आपाशी शीद्र और आवर्दित होता है देखेए अगर जो बिम्ब है लैंज के बिल्कुल पास रखा गया तो प्रतिविम के असब नेगा थोड़ा आवर्दित हो सकता है अब इक आवर्दित होगा तो इसके एक प्रोपर्टी ओर आजाती है कि जब उत्तर लेंज को वस्तों को आवर्दित करके देखनी की लिप्योग कर जाता है तो इसे किस लेंज की नाम से बोलते हैं आवर्दित की नाम से बोला जाते हैं नेक्स्ट प्वेंट है कि आउत्तर लेंज सदेव सीधा अभाशी और साइज में चोटा प्रतिविम में मनाता है अब नेक्स्ट इस आलसो वेरे इंपोरेंट की स्वेट प्रता सात रंगों का मिक्षर होता है नेक्स्ट क्यूशन है यह मैं आपको डिस्कॉस्ट भी करवा चुकी हूँ कि बिम के पीछे मैं इतनी दूरी पर हूँ मेरा प्रतिविम इतनी दूरी पर बनता है तो हम दोनों के बीच के डिस्टेंस के है कुछ उसे टाइप पर है यह तो आप अच्छे से करना नेक्स्ट के साइड मिरोर से एलेटिड है तो एक बर पढ़के और इसे भी अच्छे से सोल करना अब नेक्स्ट है आता है वो हमारे वर्स 2.तिएड को अंतरास्ति एलावन जिल वर्स मैनाचे गया अंतरास्ति एलावन जिल वर्स का बन्याचे 2.003 को मिरो भी सारे situação की मिनों की जैसे पिफ्टी क्योशन हो जाएंगे मिनों की और उसमेंने सारे क्योس निक्यो वि कौन सा अकारक जल की कमी के लिए उत्रताई नहीं है यानि जो जल की कमी है उसके लिए उत्रताई कौन नहीं है तो यह option दिये हुगए है इन्हें पढ़े हैं आप अपर अच्छे नेक्स्ट पाइंट हमारा सुक्र वर्हा या सुवर एक कुछ पशो के नाम है गोर बाइसन ब करें आरें तो दुए हैं तो उसके बोलते हैं अधिक सखंध चेतर यहां पर क्या- type रहा और सूर उर और बाइसन पाइजते हैं tow क्या जक्त पहेंभा जाती हैं गिदर पहती जैसे चंचों पाई जाते हैं तेक्विडे लिए से लिए इसके बाद देखे क्लास ये वीडियो क्लास 7 के लास्ट वीडियो है इसके बाद हमारे क्लास 8 स्टार्ट होगी उमीद करते हूं कि आप सको पसंद भी आ रहा होगा और आप से एक रिक्वेस्ट हर वीडियो में करें कि NCRT की बुक से प्लीज जो एक्सराइज दी हुई उसे जरूर सोर क आप बहुत बेनेफिट होगा नेक्स्ट पॉइंट हमारा कि वन में उची व्रक्सों की साखाएं किस प्रकात कम उचाई वाले व्रक्स की उपर चट की तरह दिखाई देती है वो क्या कहलाते है वितान और कनोपी कहलाते है जब भी आप जिंगल में जाओ तो देखना जैसे कि हमन बोड़ी भी हर इंसान इक दूसरे से डिफरेंट है ऐसी जो वरक्स होते हैं वो भी एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं साइज में आमाप में पी तो इसी कारण से किसी वर्थ के विफिन उचायों पर च्टेज पर्टे बनी होते हो उसी क्या बहते है अधूत जाता है, next point is also very important, repeated in seated PRT and also in TZT, तो घास को कोन खाते है, कीट को कोन खाता है, मेंड़ को कोन खाता है, साफ को कोन खाता है, दिरूर खाता है, तो यह है हमारी cycle, इसको आपको याद रखना है, next, एक मर्ग, पात्पो और जन्तु उत्को को खाते है, उन्हें गहरे रंग के पदाफ में प्रिवल्टित कर देते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, हुमस क्याते हैं, और इसे रोटिंग डेड मैंटर्स भी एक लास एट में हम और इसके बारे में खोड़ा पढ़ेंगे, next है हमारा, कि पात्पो और जन्तों के मर्ग सरीर को हुमस में प पहला है, निम्न में से कौन सा वन उत्पाद नहीं है, यानि इन में से कौन सा एक बनो का उत्पाद नहीं है, जो हमें वन के द्वारा नहीं मिलता है, next है कि निम्न में से कौन सा वक्तवे सही नहीं है, ये कुछ वक्तवे दिये गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि इसम बनने वाला एक उतपाद के है, तो कुन सा एक उतपाद बनना है, उसका नाम लिखना है, नेक्श रहता है कि वाहित मल क्या है, सीविर्स क्या है, देखे अब इसके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, वाहित मल दर्व रूपी अफसिस्ट होता है, और इसमें अधिक क्या है, कि ओजोन लेवल, आप सब बहुत अच्छे से पढ़ा हुगा, साइंस में इवन, हमारे जोग्रफी वगेरा में इसके बारे में काफे डीपली दिया हुआ है, तो आप इसमें पढ़ें, आपको क्लियर हो जाएदा, तो नेक्श तेकि ओजोन के बारे मेने से निम् पा रही है, एक बन में ट्राइ करती हूँ, ओप्शन्स कवर नहीं हो पा रहे है, तो आप अपने खुद की तरफ जब हम प्रेस्पिस हैं, जब में सोल करवाँगी सारे क्यों तो मैं आपको चार ओप्शन तो मिल रहे हैं, आपको बताने की कौन-कौन से एक मिसे सही है, क् खै सही है, खै और गै सही है, या फिर सारों चारों सही हैं, तो ये थी अज़ की वीडियो, तो उमेद करती हूँ दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई, तो अपने उन सबी फ्रेंट्स के साथ जरूर सेर करना, जो कि सी ड़िक्व फोई भी टेट का एक्जाम है जिसकी प्रिप्रेशन कर रहे हैं ताकि उनका भी बेनिफिट हो उसके और हाँ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले और friends ये सीरीज हमारी ऐसे ही continue रहेगी इसमें हम CDP Hindi, English सभी cover करेंगे even practice sets भी soul करेंगे और जो most important question है जो repeated questions है वो सब मैं आपको provide कराऊंगी तो channel के साथ ऐसे ही बने रहना और हमारा एक दूसरा channel है जिसका नाम है LYF Vlogs याने Life Vlogs तो प्लीज एक बर जाएं और देखें और उस channel को भी subscribe कर दें तो friends आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैखारत जैहरियाना बेटी बिचाओ बेटी पढ़ाओ बेटियों को आगे भढ़ाओ